Hello student, welcome back. Student, आज का जो टॉपिक होगा बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक होगा। स्टूडेंट, कल हम पढ़ रहे थे ब्लड के बारे में और हम ब्लड का एक लेक्चर कल आपको प्रोवाइड कर दिए थे और हमने उसमें बहुत सारी चीज़ों को डिस्कस किया था। स्टूडेंट, अगर आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप प्लेलिस्ट में जा कर के प्रत्येक उसमें प्लेलिस्ट बनी है नाइन tenth eleven twelfth का, उसमें आप जाकर उसको देख सकते हैं। तो स्टूडेंट, आज का जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कहने का मतलब ये जो टॉपिक है आपके ब्लड से ही रिलेटिव है और ब्लड के टाइप में जो हमने देखा था कि आरबीसी, WBc, Platelets, ये आपके शेष टॉपिक में बचा था। तो आज हम इसके ही बारे में बात करने वाले हैं। तो student, all of you concentrate होकर के वीडियो को देखेंगे ताकि बात आपको पूरी समझ में आए। तो स्टूडेंट, आज का जो टॉपिक है बेसिक कैरेक्टर्स ऑफ आरबीसी। तो स्टूडेंट, यहाँ पर अगर हम देखें तो आरबीसी होता क्या है, आरबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है और आरबीसी का फंक्शन क्या होता है, आरबीसी में क्या-क्या चीज़ें पाई जाती हैं, ये सारी चीज़ें हम आज डिस्कस करने वाले हैं। तो स्टूडेंट, अगर देखें तो बेसिक कैरेक्टर्स क्या होते हैं आरबीसी के। सबसे पहले अगर हम देखें तो आरबीसी का जो फुल फॉर्म होता है रेड ब्लड कार्पसल्स होता है। और यहाँ पर एक टर्म लगा है भाई, एस लगा है। क्या लगा है? एस लगा है। एस क्यों लगा है सब में? अगर हम देखें RBC, RBCS and WBC and platelets, ठीक है। तो यहाँ पर जो प्लेटलेट्स होता है, आरबीसी होती है, WBc होती है। अगर हम देखें तो इसमें यस लगा है, बट इसमें सारी चीज़ों में एस नहीं लगा है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो एस लिखा है इसका मतलब होता है ये डोनेट करता है कि इसमें आने वाले जितने भी ऑर्गेनिज्म का जो ब्लड होगा वो क्या होगा, रेड होगा। क्या होगा? रेड होगा। तो इसलिए इस टर्म को हम समझ सकते हैं कि एस का मतलब क्या होता है कि जितने भी ऑर्गेनिज्म में ब्लड होगा वो क्या होगा, रेड होगा। क्या होगा भाई? रेड होगा। एंड अगर हम WBc के बारे में बात करें तो इसमें एस नहीं लगा, कहने का मतलब इसमें आने वाले ऑर्गेनिज्म का जो ब्लड होगा वो रेड नहीं होगा। कहने का मतलब उसमें कोई भी कलर नहीं होगा, कलरलेस होगा। तो ये सारी चीज़ें होती हैं WBc में। प्लेटलेट्स का काम क्या होता है, WBc का काम क्या होता है, आरबीसी का काम होता है, इसको हम एक एक करके सारी चीज़ों को डिटेल में पढ़ने वाले हैं। तो चलिए स्टूडेंट, हम देखते हैं सबसे पहले अगर आरबीसी के बारे में। आरबीसी का फुल फॉर्म क्या होता है? रेड ब्लड कार्पसल्स, ठीक है। हमने एक टर्म बताया आपको कि एस का मतलब होता है कि इसमें आने वाले जितने भी ऑर्गेनिज्म का जो ब्लड होगा वो रेड होगा। क्या होगा? रेड होगा। तो स्टूडेंट, सबसे पहले अगर देखें कि जो मैमल्स होते हैं, क्या होते हैं? जो मैमल्स होते हैं, जो स्तनधारी होते हैं, स्तनधारी does not present R R B C, कहने का मतलब does not does not are present. Present क्या होता है? आरबीसी। आरबीसी जो होता है वो जितने भी क्या होते हैं मैमल्स होते हैं, स्तनधारी होते हैं, उसमें ये आरबीसी नहीं पाया जाता है। और साथ ही साथ इसमें no nucleus are present, no nucleus are present, इसमें न्यूक्लियस भी नहीं होगा और क्या नहीं होगा, आरबीसी नहीं होगा। कहने का मतलब रेड ब्लड कार्पसल जितने भी स्तनधारी ऑर्गेनिज्म होते हैं उनके अंदर ये जो आरबीसी होती है एब्सेंट होती है, साथ ही साथ जो केंद्रक होता है ये भी एब्सेंट होता है। अब देखिए अगला जो काम होता है आरबीसी का काम क्या होता है, आरबीसी जो होती है कितने दिनों तक ये सरवाइव कर सकती है। तो आरबीसी जो होती है, जो आरबीसी होती है इसका जो सरवाइव करने का डेज होता है, कहने का मतलब ये सरवाइव कर सकती है, सरवाइव सरवाइव कर सकती है कितने दिन तक, 120 दिन तक। यहाँ पर हम इसको सॉरी सरवाइव कर सकते हैं, 120 दिन तक सरवाइव कर सकती है ये जो आरबीसी होती है। आफ्टर that उसके बाद क्या होता है कि ये जो आरबीसी होती है ये स्प्लीन में, जिसको हम प्लेहा बोलते हैं, ये क्या होती है वहाँ पर स्टोर हो जाती है। क्या हो जाती है, वहाँ पर एकत्रित हो जाती है जाने के बाद, ठीक है। तो आरबीसी का जो अमाउंट होता है, कहने का मतलब इसका जो डेज होता है ये 120 दिन तक क्या हो सकती है भाई, ये सरवाइव कर सकती हैं। आफ्टर that ये कहाँ पर स्टोर हो जाती हैं, प्लीहा में, ये ये स्टोर हो जाती हैं स्प्लीन में। क्लियर हो रही बात। अब देखिए यहाँ पर नेक्स्ट जो होता है, यहाँ पर देखें हमने आपको एक टर्म बताया था हीमोग्लोबिन, एक टर्म बताया था हीमोग्लोबिन। ह्यूमो मतलब क्या होता है, एफी ग्लोबिन मतलब प्रोटीन से भरा हुआ स्टोर हुआ, तो ह्यूमो मतलब होता है एफी, एफी मतलब होता है आयरन। मैंने आपको बताया था प्रीवियस वीडियो में कि जितने भी ऑर्गेनिज्म होते हैं उसका जो ब्लड होता है रेड होता है, इसलिए क्योंकि उसमें एफी पाया जाता है और जिसमें एफी नहीं पाया जाता उसका ब्लड रेड नहीं होता है। इस तरीके से यहाँ पर जो हीमोग्लोबिन टर्म होता है, हीमोग्लोबिन अगर हम देखें फीमेल में, इसमें फीमेल में अगर हम देखें तो इनका जो नियर अबाउट अगर हम देखें, नियर अबाउट लगभग अगर देखा जाए तो ये कितना पाई जाती है भाई, हीमोग्लोबिन फीमेल में कितनी पाई जाती है। बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, बहुत ही अच्छी जानकारी आपके लिए कि जो हीमोग्लोबिन टर्म होता है, कहने का मतलब जो यहाँ पर एफ ही पाया जाता है, एफ ही पाया जाता है, इसका नियर अबाउट अगर देखा जाए तो कितना अमाउंट होता है इसमें फीमेल में। सबसे पहले अगर देखें तो ये 10 से 12 ग्राम तक होती हैं। कितना, 10 से 12 ग्राम तक। अब नेक्स्ट अगर हम देखें मेल में, मेल में जो आरबीसी होती हैं इनका जो अमाउंट होता है कितना होता है, तो इसमें जो होता है ये कहने का मतलब अगर देखा जाए तो 10 से 14, 10 से 14 ग्राम प्रति 100 मिलियन इस तरीके से हम कह सकते हैं। 10 से 14 ग्राम 100 प्रति मिलियन इस तरीके से यहाँ पर पाई जाती है मेल में, और यहाँ पर क्या होती हैं 10 से 12 ग्राम क्या होती हैं फीमेल में होती हैं। ठीक है, अब देखिए अगर हम टोटल आरबीसी की बात करें, मेल और फीमेल, मेल और फीमेल की अगर टोटल अमाउंट की बात करें कि आरबीसी होती कितनी है लगभग, चाहे वो मेल हो और चाहे वो फीमेल हो, इन दोनों में अगर इनके रेशियो का बात करें तो इसमें कितने से कितने तक पाई जाती है, क्योंकि भाई ये क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपके लिए, ये जानकारी आपके लिए पता होना चाहिए। तो ये जो टोटल अमाउंट होता है आरबीसी का, टोटल अमाउंट, टोटल अमाउंट कितना होता है मेल और फीमेल में अगर देखें किसका, आरबीसी का, आरबीसीएस का, तो इसमें कितना होता है पाँच दशमलव पाँच से पाँच दशमलव छः मिलियन, कितना होता है भाई मिलियन। तो आपके लिए बहुत ही अच्छी जानकारी होती है कि अगर टोटल अमाउंट की बार, बारे में बात करें तो कितना होती है पाँच दशमलव पाँच से पाँच दशमलव छः। तो स्टूडेंट हमने देखा कि जितने भी स्तनधारी होते हैं उसमें क्या होते हैं, कोई भी आरबीसी नहीं होती है। जितने भी बच्चे देने वाले ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें नो न्यूक्लियस आर प्रेजेंट, उसमें न्यूक्लियस भी नहीं होता है। और आरबीसी का जो जीवन काल होता है, कहने का मतलब ये 120 दिन तक सर्वाइव कर सकती हैं। आफ्टर that ये क्या होती हैं, स्प्लीन में स्टोर हो जाती हैं, स्प्लीन मीन्स प्लीहा में स्टोर हो जाती हैं। हीमोग्लोबिन देखा जाए अगर फीमेल में तो इसमें नियर अबाउट इसका जो रेशियो होता है 10 से 12 ग्राम होता है, और मेल में कितना होता है 10 से 14 ग्राम तक होता है। और टोटल अमाउंट के बारे में अगर हम बात करें आरबीसी में टोटल अमाउंट हो सकती है मेल या फीमेल में तो पाँच दशमलव छः से पाँच दशमलव सॉरी पाँच दशमलव पाँच से पाँच दशमलव छः मिलियन। तो स्टूडेंट ये था आपका क्या था आर, आर, आरबीसी के बारे में। अगर हम देखें नेक्स्ट तो WBc के बारे में क्या चीज़ें होती हैं, तो WBc क्या होती हैं सबसे पहले अगर देखा जाए तो WBc का क्या होता है फुल फॉर्म भाई, WBc का फुल फॉर्म क्या होता है, WBc white blood corpuscles होता है। क्या होता है इसका full form, white blood corpuscles. कहने का मतलब no pigment are present, no pigment are present, कहने का मतलब इसमें कोई भी पिगमेंट ही नहीं होता है। तो जब कोई वर्णक ही नहीं पाया जाएगा तो ये क्या होगा, कलरलेस होगा। कहने का मतलब रंगहीन होगा, कोई रंग नहीं होता इसमें। ये वाइट होती हैं, कैसी होती हैं, वाइट होती हैं। तो ये जो WBc होती हैं ये कलरलेस होती हैं और इसमें कोई पिगमेंट्स नहीं पाया जाता है। अब देखा जाए कि यहाँ पर जो WBc होती हैं, WBc का जो अमाउंट होता है WBc का जो अमाउंट होता है ये कितना होता है ये आपको पता होना चाहिए। तो कितना होता है भाई, 6000 से 8000, 6000 से 8000, 100 पर मिलियन, कितना कह सकते हैं, 100 पर मिलियन यहाँ पर क्या होता है, इसका अमाउंट होता है। WBc का कहने का मतलब वाइट ब्लड कार्पसल्स का जो होता है यहाँ पर अमाउंट होता है, ठीक है। अब देखिए WBc का फंक्शन क्या होता है कि जो भी पैथोजन्स हमारी बॉडी में आउट से, बाहर से अगर कोई पैथोजन्स हमारी बॉडी में एंट्री लेता है, प्रवेश करता है, तो इसको ये किल करने का काम करती हैं। क्या करती हैं भाई, किल करती हैं। कौन, WBc. तो बाहर से आने वाले जो पैथोजन्स होते हैं ये उनको क्या करती हैं, किल करती हैं। आफ्टर that जो एंटी एलर्जी होती है हमको, अगर एंटी एलर्जी अगर हो जाती है तो एंटी एलर्जी से जो प्रतिरक्षा होती है, जो हमारे अंदर की इम्यूनिटी होती है, ठीक है, स्वप्रतिरक्षा होती है, उसको भी ये कंट्रोल करने का काम करती है। आफ्टर that अगर उसमें कोई दिक्कत आती है, कोई प्रॉब्लम आती है, तो उसको क्या करती है, लॉस भी कर सकती है, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर इसका फंक्शन होता है, ठीक है। अब देखा जाए तो स्टूडेंट अगर इसमें प्लेटलेट्स, तो हमने देखा कि जो WBc होती है इसमें कोई पिगमेंट्स नहीं होता है, कोई इसमें कलर नहीं होता है, कलरलेस होती है। इसका अमाउंट कितना होता है, 6000 से 8000 पर मिलियन, हंड्रेड पर मिलियन। और इसमें आने वाले, बाहर से आने वाले पैथोजन जो होते हैं, इंसेक्ट जो होते हैं, उसको ये किल करती हैं, एंटी एलर्जिक होती हैं जो कि इसको लॉस करती हैं। एंड अगर देखा जाए तो स्टूडेंट तीसरा जो हमने आपको बताया, तीसरा जो बताने चल रहे हैं वो प्लेटलेट्स है। प्लेट, प्लेटलेट्स का काम क्या होता है, आपको बताया गया था कि जो फाइब्रिनोजन होती हैं, फाइब्रिनोजन, फाइब्रिनोजन जो होती हैं, जिसको हम फाइब्रिन भी बोलते हैं, इसका काम क्या होता है, जैसे कि हमको कोई चोट लग जाती है, हम इंजर हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं, क्या हो जाते हैं, घायल हो जाते हैं, तो देखते हैं फ्यू टाइम्स बाद, कुछ समय बाद आप देखते हो कि आपकी स्किन पर, आपकी स्किन पर ऐसे पपड़ी पड़ जाती है, ब्लड जो होता है वो क्लाट हो जाता है। क्या हो जाता है, ब्लड क्लाट हो जाता है, थक्का बन जाता है। आफ्टर that धीरे धीरे आपकी स्किन ठीक हो जाती है। तो इससे क्या होता है कि जो प्लेटलेट्स होती हैं, जो प्लेटलेट्स कणिकाएँ होती हैं, ये हमारे लिए बहुत ही हेल्पफुल होती हैं, क्योंकि अगर हम इंजर हो जाते हैं तो पपड़ी नहीं पड़ेगी, तो अगर उसको बार बार निकालेंगे तो फिर क्या होगा, आपकी स्किन ठीक नहीं होगी। तो इसलिए क्या होता है, जो फाइब्रिनोजन प्रोटीन, जिसको फाइब्रिन भी बोलते हैं, ये हमको इंजरी से बताती है, ब्लड क्लाट होने से काम करती है, जिससे हमारा जो ब्लड होता है वो जम करके स्किन के रूप में परिवर्तित होकर के उसको ठीक करने का काम करता है ये प्लेटलेट, ठीक है।
और यहाँ पर हमने आपको बताया था कि जिसमें ये जो फाइब्रिनोजन नहीं पाया जाता है, कल प्रीवियस वीडियो में उसको हम सीरम बोलते हैं। तो स्टूडेंट हमने देखा कि जो है RBC, WBc and Platelets का फंक्शन क्या होता है, इसका क्या क्या मेन रोल होता है, इसमें क्या क्या चीज़ें पाई जाती है, इसका मेन काम क्या होता है, इन सारी चीज़ों को हमने डिटेल्स में देखा। एनीवे स्टूडेंट, अगर आपको इसमें कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट कर सकते हैं। वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें। नेक्स्ट वीडियो में हम एक बहुत ही दमदार अच्छे से टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करेंगे। तो स्टूडेंट आज के लिए इतना ही। Thank you class.